नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Namrata bhadauria Indian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे YouTube चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, आजकल के सबसे बड़ी आम समस्या ये है बालों का सफ़ेद होना। छोटे-छोटे बच्चों के यानी कम उम्र के बच्चों तक के बाल सफ़ेद हो रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी परेशान हैं अपने सफ़ेद बालों से तो ये वीडियो देखना पूरा। दोस्तों, ये नुस्खा आप देखेंगे, यूज करेंगे और आपके जो सफ़ेद बाल हैं वो जड़ से काले हो जाएंगे बिल्कुल नेचुरल तरीके से। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना और चैनल को subscribe कर लेना। तो दोस्तों, balo ko kala karne के लिए सबसे पहली सामग्री हमें यहाँ पर लेना होगा, यह है दोस्तों आंवला। तो यहाँ पे मैंने सूखा हुआ आंवला लिया है और ये आंवला बालों को जड़ से काला करेगा और बिल्कुल नेचुरल तरीके से करेगा, क्योंकि दोस्तों आंवले में बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं, विटामिन्स होते हैं, प्रोटीन होते हैं और ये हमारे बालों को पोषक तत्व देगा और विटामिन देगा, मिनरल्स देगा, जिससे कि आपके बाल जड़ से काले होने लगेंगे नेचुरल तरीके से, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, करीबन एक चम्मच भर के आंवला को लेना है और इसको हम थोड़ा सा तोड़ लेंगे, यानी कि कूट लेंगे। आपको मार्केट में सूखा हुआ आंवला आराम से मिल जाएगा, आप चाहे तो घर पर भी इसको तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक चम्मच आंवला को लिया है और अच्छे से कूट लिया है, इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं ताकि इसके जो पोषक तत्व हैं हमें अच्छे से मिल सकें, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैंने इसको कूट लिया है। अब चलते हैं अगले प्रोसेस पर। तो अगले प्रोसेस पर दोस्तों हमें लेना है तेल। तेल हम कौन सा लेंगे? तेल हम सरसों का भी ले सकते हैं, तिल का तेल भी ले सकते हैं और नारियल का तेल भी ले सकते हैं। ये तीनों तेल हमारे बालों के लिए अच्छा होता है। और साथ ही साथ एक तेल और है, वो है दोस्तों कौन सा, जैतून का तेल। आप जैतून का तेल भी ले सकते हैं। तो इन चारों तेलों में से आप कोई सा भी लें। मेरे पास यहाँ पे तीन तेल है, नारियल का, सरसों का और तिल का तेल। इन तीनों में से कोई सा भी तेल ले सकते हैं। बहुत अच्छे तेल होते हैं ये सारे बालों को काला करने के लिए। अब हमें करना क्या है, हमें लेना है एक बर्तन और उसमें हम डाल देंगे करीबन डेढ़ कप पानी। और अब मैंने यहाँ पे रख दिया है एक स्टील की कटोरी पानी के ऊपर। और अब इस कटोरी में हम करीबन आधा कप या फिर एक कप इसमें डाल देंगे हम तेल। यहाँ पे मैंने लिया है सरसों का तेल और अब इसमें हम डाल देंगे दोस्तों ये आंवला, जो हमने आंवले को कूटा था उस आंवले को हम इसी में डाल देंगे। तो करीबन एक चम्मच भर करके इसमें मैंने आंवला डाल दिया है। और अब इसके बाद में हम इसमें डालेंगे मेथी दाना। दोस्तों नुस्खा आप जरूर यूज करना और आप खुद ही देखेंगे बिल्कुल नेचुरल तरीके से आपके बाल जड़ से काले होंगे। तो यहाँ पे हो गया एक चम्मच आंवला, एक चम्मच मैंने डाल दिया है इसमें मेथी दाना और अब इसमें मैं डालूंगी एक चम्मच भर करके कलौंजी।
दोस्तों ये तीनों सामग्री आपके बालों को जड़ से काला करेगा और आपके अगर बाल रूखे सूखे बेजान है तो उनमें चमक भी लाएगा। यानी कहने का मतलब है बालों की हर एक समस्या को खत्म करके बालों को जड़ से काला करेगा। आपके एक भी बाल सफेद नहीं रहेंगे, यानी कि एक एक बालों को आपको एक काला करेगा, सफेद बालों को काला करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पानी खौलने लगा है और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो मैं तेल को बना रही हूँ ये डबल बॉयलर मेथड है। अगर आप इस तरीके से नहीं बनाना चाहते हैं तो आप क्या करें, एक शीशी लीजिए उसमें सा, सारी सामग्री डालिए, यानी कि तेल, मेथी दाना, आंवला और कलौंजी, ये सारी सामग्री डाल करके आप धूप में रख दीजिए। तो आप लगातार तीन से चार दिन तक इसको धूप में रखिएगा और आपका जो तेल है वो बन करके तैयार हो गया, हो जाएगा। तो आप इस तरीके से भी तेल को बना सकते हैं और अगर आपके यहाँ धूप नहीं आती है तो इस मेथड से आप तेल को तैयार कर सकते हैं। तो इसको करीबन मैंने 10 मिनट तक इसी तरीके से पकाया है और आप देख सकते हैं इसमें कलर भी चेंज हो गया, हो चुका है। और ये जो तेल है दोस्तों, ये तेल आपके बालों की हर एक समस्या को ख़त्म करेगा और इस तेल को आप अपने पूरे परिवार को लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने देखा है बारह-बारह साल के बच्चे, तेरह-तेरह साल के बच्चों तक के बाल सफ़ेद होने लगे हैं। किसी का पानी खराब है तो किसी के बालों को पोषक तत्व तो नहीं मिलता है, क्योंकि दोस्तों आजकल होता क्या है, कोई भी अपने बालों में तेल नहीं डालता है। इससे क्या होता है, बालों को विटामिन मिनरल्स नहीं मिल पाते हैं, बालों को पोषक तत्व तो नहीं मिल पाते हैं। तो दोस्तों ऑलरेडी आपके बाल खराब होंगे, सफ़ेद होंगे, समय से पहले सफ़ेद होंगे। तो इस नुस्खे को आप यूज करिए, आप खुद ही देखेंगे इसका रिजल्ट बिल्कुल नेचुरल तरीके से आपके बालों को काला करेगा। तो मैंने यहाँ पे 10 मिनट तक इस तेल को पका लिया है डबल वाला मेथड से। और अब हम क्या करेंगे, इस तेल को हम थोड़ा ठंडा कर लेंगे और उसके बाद इसे किसी एयर टाइट डिब्बी में भर करके रख देंगे। तो चलिए यहाँ पे मैंने तेल को ठंडा कर लिया है और अब मैं इस डिब्बी में इसको भर करके रख दूंगी। तो इसे हमें क्या करना है, छानना बिल्कुल नहीं है। आप इसी तरीके से सारी सामग्री इसी में डाल करके और आप इसे करीबन चार दिन के लिए रख दीजिए ऐसे ही। चार दिन के बाद में आपको क्या करना है, इस तेल को छान लेना है। अगर आप छानना चाहें तो इसको छान लीजिए, अदरवाइज अगर नहीं छानना चाहते हैं तो आप इसे ऐसे ही पड़ा रहने दीजिए, कुछ भी नहीं बिगड़ेगा तेल का। आप देखना उल्टा आपको जो ये मेथी दाना है, जो कलौंजी है और जो ये आंवला है, इसके सारे पोषक तत्व इस तेल में आते रहेंगे और आप देखना ये पौष्टिक वाला तेल तैयार हो जाएगा। इसमें सारे पौष्टिक विटामिन्स मिनरल्स मिल जाएंगे इस तेल में और आप देखना आपके बालों को कैसे काला करता है। क्योंकि दोस्तों इसमें सारी नेचुरल चीज़ें हैं, सारी खाने वाली चीज़ें हैं। आपको मैं सारी चीज़ें ऐसी बता रही हूँ जो खाने वाली सामग्री है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आप बच्चों तक के बालों में इस नुस्खे को यूज कर सकते हैं।
नो प्रॉब्लम, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आप क्या करें, इस तरीके से चार से पाँच दिन के लिए इसको ऐसे ही रख दें बंद करके, और अब चार दिन के बाद में आप चाहें तो इस तेल को छान लीजिए। अगर आपकी इच्छा नहीं है छानने की तो आप इसको ऐसे ही रख लीजिए। और फिर क्या करें, बालों में अपने तेल लगाएं। इसको क्या करें, थोड़ा सा तेल निकाल लीजिए, करीबन दो से तीन चम्मच, चार चम्मच आप तेल को निकालिए और बालों की जड़ों में इस तेल को अच्छे से लगाइए। आपको गुनगुना वगैरह कुछ नहीं करना है, आप चाहें तो गुनगुना कर लें या फिर आप ऐसे ही इसी प्रकार से तेल को निकालिए और अपने बालों की जड़ों में अच्छे से लगाइए। पूरे बालों, बालों की जड़ों में, बालों की लेंथ में आप तेल से अच्छे से मसाज करिए। मसाज आप करीबन पंद्रह मिनट तक करिए अपने बालों में, और मसाज करने के बाद इसको छोड़ दीजिए। आप चाहें तो इसको रात भर के लिए छोड़ सकते हैं, अगर आप रात भर नहीं छोड़ना चाहते हैं तो इसको करीबन चार घंटे के लिए आप अपने बालों में छोड़ दीजिए। बालों की जड़ों में अच्छे से लगाइए, बालों की लेंथ में भी लगाइए, अच्छे से मसाज करिए और इसको छोड़ दीजिए लगा करके। दोस्तों आप देखना आपके बालों की जड़ों में अच्छे से ये तेल समा जाएगा, यानी कि आपके जो बाल हैं सोख लेगा इस तेल को, जिससे कि बालों को मिनरल्स, विटामिन, प्रोटीन मिल जाएगा। और आप खुद ही देखना आपके जो सफ़ेद बाल हैं वो जड़ से काले होने लगेंगे। आप खुद देखना एक एक बाल आपका सफ़ेद काला हो जाएगा, वो भी बिल्कुल नेचुरल तरीके से। तो आप लगातार पंद्रह मिनट तक मसाज करिए और छोड़ दीजिए, और फिर किसी भी माइल्ड शैम्पू से अपने बालों को साफ कर लीजिए। इस तरीके से आप हफ्ते में दो से तीन बार करिए और इस तेल को यूज करिए, और आप देखना कुछ दिन के प्रयोग से, कुछ दिन के यूज से आपके बाल बिल्कुल जड़ से काले हो जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, नए नुस्खे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।